जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग sun pharma कंपनी के बारे में बात करेंगे। आज इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है, जिसमें कंपनी ने इंटरिम dividend देने के साथ साथ क्वार्टर थ्री के नतीजे भी जारी किए हैं और इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे बेहद अनुमान के मुताबिक रहे हैं, अर्थात अच्छे आए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग dividend के ऊपर चर्चा करेंगे कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा और फिर उसके बाद इसके जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं उस पर भी बात होगी। वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, sun pharma जो कंपनी है भारत के मेडिकल क्षेत्र के दिग्गज कंपनियों में से एक है। इसका मार्केट कैप है दो लाख करोड़ और यह कंपनी ब्रांडेड तथा जेनेरिक दवाएं बनाने का काम करती है। कंपनी का share प्राइस है आठ सौ चौंतीस रुपया, यह आज के दिन का share प्राइस है और हाई लगा चुका है आठ सौ पचास रुपये का, अर्थात कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। अब बात करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, जो आज यानी कि इकतीस जनवरी को हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने के साथ साथ क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। और एक news भी है इस मीटिंग में जो निकल कर सामने आई है कि इस कंपनी के जो कंपनी सेक्रेटरी रहे हैं सुनील अजमेरा, उनको छुट्टी दे दी गई है और उनके जगह पर अनूप देशपांडे का नया नियुक्ति हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं इस कंपनी ने जो dividend देने की बात की है उसके ऊपर। देखिए, कंपनी सात रुपये प्रति share dividend देने जा रही है, अर्थात एक share पर आपको सात रुपये मिलेंगे और रिकॉर्ड डेट रखा गया है दस फरवरी, यानी कि अगर आपको इस कंपनी का dividend चाहिए तो आपका नाम सात दस फरवरी के पहले तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आना चाहिए। और जिसको dividend मिलेगा उसका रुपया उसके बैंक अकाउंट में बाईस फरवरी के पहले तक आ जाएगा। अगर बात करें कुछ पास्ट के dividend की, तो पिछली बार कंपनी ने तेईस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को dividend दिया था दो रुपया प्रति share, एक share पर सिर्फ दो रुपया dividend दिया था, लेकिन इस बार सीधे दो रुपये से सात रुपया कंपनी dividend देने जा रही है। और अच्छी बात यह है कि कंपनी साल में दो बार dividend देती ही देती है। अब हम लोग क्वार्टर थ्री के नतीजों पर बात करते हैं। देखिए, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे इस ग्राफ में दर्शाए गए हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने कॉलम बना दिया है। इस कॉलम में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे दर्शाए गए हैं, इस कॉलम में क्वार्टर टू के नतीजे हैं और यह कॉलम पिछले साल के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे उसके लिए बनाया गया है। क्वार्टर थ्री में आप देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू दस दस हज़ार दो सौ पंचानवे करोड़ का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ नौ हज़ार आठ सौ अड़तालीस करोड़ का था, अर्थात क्वार्टरली स्तर पर देखें तो रेवेन्यू बढ़ा है। वहीं अगर पिछले साल के क्वार्टर थ्री की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू सिर्फ नौ हज़ार एक सौ इक्यावन करोड़ का था, यानी कि सालाना स्तर पर भी बढ़ा और क्वार्टरली स्तर पर भी रेवेन्यू बढ़ा है। अब अगर खर्चे की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी ने सात हज़ार आठ सौ उनतीस करोड़ रुपए खर्च किए हैं और क्वार्टर टू में कंपनी ने सात हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ रुपए खर्च किए थे। वहीं साल भर पहले की बात करें तो कंपनी ने छः हज़ार नौ सौ छियासी करोड़ रुपए खर्च किए थे। अब आप यहाँ देखेंगे कि कंपनी का रेवेन्यू जिस हिसाब से बढ़ा है, कंपनी ने खर्चा भी उसी हिसाब से किया है। पिछले साल नौ पिछली क्वार्टर में कंपनी को नौ हज़ार आठ सौ अड़तालीस करोड़ का रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, तो कंपनी ने खर्चा भी सिर्फ पचहत्तर सौ बासठ करोड़ किया था। इस बार रेवेन्यू बढ़ा है तो कंपनी ने खर्चा भी अपना बढ़ा दिया है। अब अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, इसे हम लोग शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि यह कंपनी को टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है। तो क्वार्टर थ्री में देखेंगे तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बीस सौ अंठावन करोड़ का हुआ है शुद्ध मुनाफा, जो कि क्वार्टर टू में सिर्फ बीस सौ सैंतालीस करोड़ का था, अर्थात प्रॉफिट भी बढ़ा है। और अगर साल भर पहले की बात करें तो कंपनी को जो मुनाफा हुआ था अठारह सौ बावन करोड़ का हुआ था। सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का मुनाफा बढ़ा है। अगर अर्निंग पर share की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को साढ़े आठ रुपये का अर्निंग पर share हुआ है। अर्निंग पर share अर्थात share पर कितना रुपया बढ़ा है। तो आप देखिए तीन महीना में जो अर्निंग पर share है बढ़कर आठ रुपया पाँच पैसा हो गया, जो तीन महीना पहले यानी कि क्वार्टर टू में सिर्फ साढ़े छः रुपया था। और अगर साल भर साल भर पहले बात करें तो सात पॉइंट सात रुपया था। तो आपने देखा कि क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे बेहतर आए हैं और dividend में भी कंपनी की बढ़ोतरी हुई है। इससे लगता है कि कंपनी ग्रोथ कर रही है और यह इसके निवेशकों के लिए, जिसके पास इस कंपनी के share है, उनके लिए अच्छी खबर है। तो उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो उनसे पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।